हाई दोस्तों क्या हाल चाला है आज हम बड़े दिन के बाद अपने गर पे आये हैं अभी गर के पास हमने काफी सब्जी लगाई हुई है आपको दिखाएंगे अपने किचन गार्डन में अभी क्या क्या लग रहा है पहले देखते हैं छोटा सा कुछ दिखाई ही तो दे रह हुए है आपको दिखाने की पूरी कोशिच कर रहे हैं छोटा सा पीस अभी भी अभी तो चोटा ही है अभी इसको एक हफ्ता हो लगेगा बड़ा होने में एक हमारे पास हे वाले लगे हुए हैं और साथ में कुछ टमाटो तो माटो भी अभी कच्छे हैं ग्रीन ग्रीन दि दिखाते हैं हम पास से कच्चे टमाटर तो यहां पे हमने भी लागाया हुआ है बरिंजल अभी सिर्भ देखो उसके सान सिर्फ लावर साइं भी देखो देखो तोड़ा से पर्पल कलर के आपको लावर से दिख रहे होंगे यहां पर आपको दिख रहे होंगे और साथ में मिस्टर कदू सिंग भी लगे हुए है यहां पर बड़े बड़े यह तो काफी बड़ा दिखाई दे रहा है काफी बड़ा है कम से कम इसको मेजर करके ऐसे लग रहा है एक किलो तक हो गाई और साथ में कुछ छोटे-छोटे भी लगे हुए हैं इसमें चोटा सा लगता है यहां पर इन्होंने दवाई नहीं डाली उसकी कारण छोटे-छोटा इनको इन्सेक्ट का अटैक होने स्टार्ट हो इनको सप्रेक करना पड़ेगा नहीं तो सारे खराब हो जाएंगे बाकी और क्या देखते हैं आपको पताते हैं कि यहां पे न एक छोटे से औरेंज कलर के छोटे-छोटे इन्सेक्ट यहां पे आपको दिखाई देंगे जो हमारे पोदों को काफी नुकसान देते हैं हम आपको पास से दिखाई देते हैं आपको पता चले कौन सा इन्सेक्ट यह आपको रहा होगा जैसे काफी उटते रहते हैं यह फ्लाइंग इन्सेक्ट है यह देखो लीप्स के ऊपर बैठे हुए यह हमारे जो भी हम किचन गार्डन में काफी नुकसान करते हैं और देखो जैसे हमने टमाटो लगाए हुए यहां पे भी कुछ इंसेक्ट उपर गूम रहे हैं यहां पे इनको जल्दी सप्रे करना होगा और इसी के साथ हम जब विंटर आती है तो यहां पे ना थोड़ा सा फाग होता है उसके कारण हमारा किचन गार्डन खराब होने का डर होता है इसलिए उपर हमने एक सोटा सा शैड बनाया हुआ है और इसके उपर जब भी विंटर आती है इसके उपर हम गास फैंक देते हैं और से क्यों नीचे वाली लियर बन जाती है और नीचे प्रोटेक्शन मिल जाती है आशा करता हूं आपको विजिवल होगा सब कुछ थैंक यू